Hello everyone, welcome to Logic Pathshala channel. So आज का टॉपिक रहेगा हमारा Internet. सो, इस टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ेंगे, what is internet, basic services of internet, world wide web जिसे हम डब्ल्यू डब्ल्यू बोलते हैं, Internet की टर्मिनोलॉजी टर्मिनोलॉजीज देखेंगे, website, डोमेन, सर्च इंजन, तो इन सब के बारे में हम इस लेक्चर में जानकारी लेंगे। ठीक है, इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. What is internet? तो Internet क्या है? तो देखिए Internet क्या करता है, it is a vast network that connects computer all over the world. तो ये आपका क्रिएट करता है नेटवर्क। जैसे इस टाइम पे मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आप सब अपनी अपनी जगह पे पढ़ रहे हो, तो ये किसके थ्रू हो रहा है? Internet के थ्रू, क्योंकि ये क्या क्रिएट कर रहा है, ये बना रहा है network. Through the internet people can share information and communicate from anywhere with an internet connection. तो देखिए Internet के माध्यम से जो हम सब हैं क्या शेयर कर सकते हैं? इंफॉर्मेशन। जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ, कम्युनिकेट कर रही हूँ, तो इसके माध्यम से हम इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और कम्युनिकेट कर सकते हैं। अब देखिए Internet के कुछ प्रोज हैं, कुछ कॉन्स हैं, जिसे हम कहते हैं एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। तो ये तो आप सभी को पता होगा कि Internet के एडवांटेजेस क्या हैं। तो देखिए it allows you to easily communicate with other people. Internet के माध्यम से हम किसी के साथ भी कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे हमारे फ़ोन में व्हाट्सएप है, जीमेल है, तो इन सब के माध्यम से हम किसी के साथ भी कम्युनिकेट कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे आप यहाँ पे हो, आपका कोई रिलेटिव अब्रोड में रहता है, तो आप उनके साथ वीडियो कॉल पे बात करते हैं। ठीक है, तो वो किसके थ्रू हो रहा है? तो वो सब आपका Internet के थ्रू हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, global reach enables one to connect anyone on the internet. तो जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जांपल बताई कि जैसे आपका कोई रिलेटिव बाहर रह, मतलब अब्रोड में रह रहा है और आप इंडिया में हो, तो आप उनके साथ कैसे कम्युनिकेट करते हो? Internet के माध्यम से करते हो। तो इसकी ग्लोबल रीच है, कहीं भी आप इन किसी के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो। Next one is publishing documents on the internet saves paper. तो देखिए अगर हमें कोई डॉक्यूमेंट पब्लिश करना है तो हम Internet पे कर सकते हैं, और इससे हम किसको सेव कर सकते हैं? पेपर। पेपर आपका कहाँ से प्रोड्यूस होता है? ट्रीज से प्रोड्यूस होता है ना, तो हम उसको भी सेव कर सकते हैं। अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। तो इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं? तो देखिए it is a major source of computer viruses. जब हम कंप्यूटर चलाते हैं, हम अलग अलग साइट्स पे जाते हैं, तो हमारे कंप्यूटर के अंदर क्या आने के चांसेस बन जाते हैं? Virus. Next one is messages sent across the internet can be easily intercepted and are open to abuse by others. तो जो आपके मैसेजेस Internet के माध्यम से सेंट होते हैं वो क्या हो सकते हैं, वो भी इतने सिक्योर नहीं हैं। ठीक है, much of the information is not checked and may be incorrect or irrelevant. तो देखिए बहुत सी जानकारी है जो नहीं चेक की जाती और कुछ इनकरेक्ट भी होती है, कुछ इररेलेवेंट भी होती है। और देखिए जैसे अगर हम Internet यूज़ करते हैं, हम किसी साइट पे जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, चाहे आप अपना वहाँ पे डेटा शेयर करें या ना करें, लेकिन वो जो साइट है वो आपके डेटा को क्या कर लेती है, सेव कर लेती है। तो इस तरीके से इसकी ये भी एक डिसएडवांटेज है। Question number one is the vast network of computer that connects. तो vast network of computers that connects million of people all over the world is called. तो उसे हम क्या कहते हैं? तो मैंने कहा था ना कि Internet क्या बनाता है, नेटवर्क बनाता है कंप्यूटर्स का। तो ये है आपका ऑप्शन डी। अब देखते हैं history of internet. Internet was created by ARPA. तो देखिए आपके एग्जाम में क्या पूछा जाता है, अर्पा नेट की फुल फॉर्म। तो अर्पा नेट की फुल फॉर्म क्या है? एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी। तो इसको क्रिएट किया गया था यूएस के द्वारा, कौन से ईयर में? 1969 में। और इसको मिलिट्री ने किया था क्रिएट ताकि वो कम्युनिकेट कर सकें। अर्पा नेट की फुल फॉर्म है it was the first one used by them. ठीक है, ये आपकी Internet की हिस्ट्री लिखी है। तो देखिए internet was not developed within a period of few days और फ्यू मंथ्स। तो ये आपका डेवलप हुआ है 1969 में। ठीक है, और क्या डिवाइस का नाम था? अर्पा नेट, जिसकी फुल फॉर्म है advanced research project administration network. तो पेपर में आपसे इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है। ठीक है, और किसने इसको क्रिएट किया है? यूएस ने। नेक्स्ट हम बात करते हैं Internet हमें क्या-क्या प्रोवाइड करता है। तो देखिए some examples include web, email, social media. तो देखिए वेब क्या होती है? A collection of billion of web pages that you can view with a web browser. तो हम इसे व्यू कर सकते हैं ना वेब ब्राउज़र के माध्यम से। ईमेल की बात करें तो हम ईमेल का क्या यूज़ करते हैं, हम सेंड करते हैं मैसेजेस अपने और रिसीव भी करते हैं ईमेल के माध्यम से। तो ये भी तभी कर सकते हैं ना अगर हमारे फ़ोन में या लैपटॉप पे या हमारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पे Internet की अवेलेबिलिटी हो। सोशल मीडिया, सोशल मीडिया में देखिए तो जैसे हम क्या websites and apps that allow people to share comments, photos and videos. तो सोशल मीडिया में जैसे आपके व्हाट्सएप आ गया, फेसबुक हो गया, तो ये सब सोशल मीडिया की एग्जांपल आ गई। ऑनलाइन गेमिंग, तो ऑनलाइन गेमिंग आप तभी कर सकते हो जब आपके फ़ोन में Internet की फैसिलिटी हो। सॉफ्टवेयर अपडेट, तो देखिए जैसे आपका फ़ोन है या लैपटॉप है उसके अंदर जब अपडेट होते हैं सॉफ्टवेयर तो उसके लिए भी किसकी ज़रूरत पड़ती है? Internet की। हिस्ट्री ऑफ द Internet, तो देखिए विंटन ग्रे सर्फ, इन्हें हम कहते हैं father of the internet. He is the co designer of T C P I P protocol and the architecture of the internet. ये देखिए जो विंटन ग्रे सर्फ हैं ये फादर तो हैं Internet के, इसके साथ साथ ये को डिज़ाइनर भी हैं T C P I P protocol के। लेकिन जो आपका T C P I P protocol है इसके दूसरे इन्वेंटर कौन है? तो वे हैं बॉब खान। ठीक है, तो इसको याद रखिए, ये अक्सर पेपर में पूछा जाता है।
क्वेश्चन है आपसे पूछा गया फाउंडर ऑफ Internet, तो कौन है? Vint Cerf and Bob Kahn. ठीक है, तो ये दोनों ही आपके फाउंडर हैं Internet के। अब देखिए, जैसे हमने बात कर रहे थे आपके Internet की, तो 1969 में Internet के बारे में आपकी क्रिएशन क्रिएट किया गया है। 1989 में यूएस गवर्नमेंट ने अलाउ किया था कि हम Internet को यूज़ कर लेंगे कमर्शियल पर्पसेस के लिए। फिर 1995 में उन्होंने अलाउ कर दिया था to all kind of users, Internet का हर कोई यूज़ कर सकता है। Internet बेसिकली है क्या? Protocol is a set of rules that govern data communication. तो देखिए, a protocol defines what is communicated, how it how it I communicated and when it is communicated. तो बेसिकली Internet के लिए हमें प्रोटोकॉल्स चाहिए। प्रोटोकॉल्स हो गए जैसे आपके टी सी पी I P हो गया, F T P, H T T P, ये सब क्या है? प्रोटोकॉल्स। तो प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं? आपके सेट ऑफ रूल्स। इनके एक सेट ऑफ रूल्स आपके डिफाइन किए जाते हैं जिसके थ्रू हमें पता चलता है कि हमें क्या कम्युनिकेट करना है, कब करना है और कैसे करना है। तो वो होते हैं आपके सेट ऑफ प्रोटोकॉल्स जिसे जिसे हम कहते हैं सेट ऑफ रूल्स। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं एफ टी पी। देखिए जो एफ टी पी है इसका काम क्या होता है, ये ट्रांसफ़र करता है files between any computers that have an internet connection. तो यहाँ पूछा गया है एफ टी पी की फुल फॉर्म। तो आपके पास ये चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो देखिए जैसे कि F T, F T P का पता चल रहा है, ये बेसिकली है क्या, फाइल ट्रांसफ़र करता है, तो क्या होगा ये फिर फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट बात करते हैं what is the full form of ARPANET. ये हम कर चुके हैं, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Advance research project agency network. Then आपसे पूछा जाता है full form of B S N L, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? ये पेपर में बहुत बार पूछी गई है, विदेश संचार नगम निगम लिमिटेड। ठीक है, next question is the internet is a system of software bundles, web pages, website, interconnected networks. तो जैसे कि मैंने बताया था Internet क्या बनाता है, आपका नेटवर्क बनाता है ना, तो ये है आपका इंटरकनेक्टेड नेटवर्क्स। तो option D is the right answer. Internet allows to, तो Internet क्या करता है, हमें क्या अलाउ करता है, सेंड इलेक्ट्रॉनिक मेल जिसे हम कहते हैं ईमेल। नेक्स्ट बताया गया है इसमें view web pages, web pages हम व्यू कर सकते हैं। Connect to servers all around the world, तो हम सब सर्वर्स के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसका आंसर रहेगा ऑल ऑफ द अबव। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस ठीक हैं। अब बात करते हैं हम ईमेल की। तो ईमेल की फुल फॉर्म क्या है? Electronic mail. It consist of messages, जिसके अंदर आपके टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो, जिसे हम सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं थ्रू Internet.
The first email was sent by Ray Tomlinson to himself. तो ये पेपर में पूछा गया है कि जो रे टॉमलिंसन है, ये पहले इंसान, इन्होंने पहली ईमेल सेंड की थी खुद को। एग्जाम्पल देखें इसमें तो Hotmail, Gmail and Yahoo mail, ये सब हैं आपकी मेल्स, ठीक है। ईमेल की बात करें तो देखिए ईमेल में आप सबने यूज़ की होगी ईमेल, तो उसके अंदर जब हम अटैचमेंट लगाते हैं तो वो कितने कितने एमबी की होती है, तो ये अक्सर पेपर में पूछा गया है क्वेश्चन। तो बेटा वो होती है आपकी ट्वेंटी फाइव एम बी की, ठीक है। और जो स्टोरेज होती है ईमेल की, मैक्सिमम कितना स्टोर कर सकते हो आप, मैक्सिमम रहती है उसकी फिफ्टीन जी बी। तो ये दोनों क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए ईमेल के अंदर क्या होता है, टू जिसको हमने भेजना होता है, एक होता है उसके अंदर कार्बन कॉपी, एक होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो देखिए कार्बन कॉपी का क्या मतलब रहता है, जैसे सपोज़ करो मेरे घर कोई फंक्शन है और मैंने आप सभी को इनवाइट करना है, तो मैंने आप सभी के क्या डाल दी उसके अंदर ईमेल एड्रेस डाल दिए, तो मैं उसमें यूज़ करूँगी कार्बन कॉपी, कार्बन कॉपी, ताकि वो एक ही बार आप सभी को सेंड हो जाए ईमेल, ठीक है। मुझे बार बार अलग अलग एड्रेस पे जाके सेंड ना करनी पड़े। मैंने आप सभी के जैसे एक एड्रेस ले लिया, दूसरा ले लिया, तीसरा ले लिया ईमेल, सभी को मैंने सीसी में डाल दिया, कार्बन कॉपी में डाल दिया और आपको इनविटेशन भेज दिया। देखिए इसमें क्या होगा कार्बन कॉपी में, जैसे जो नंबर वन है या टू है, एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं हम, तो आप क्या देख सकते हैं, जैसे फाइव दे फाइव इसमें जो है वो देख सकता है कि मैंने वन को भी बुलाया है, वन भी देख सकता है कि मैंने किस किस को बुलाया है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे कार्बन कॉपी में हर एक देख सकता है कि मैंने और किस किस को इनवाइट किया है, ठीक है। अब बात करते हैं ब्लाइंड कार्बन कॉपी की। तो इसके अंदर क्या रहता है, इसके अंदर मैं क्या कर दूंगी, हाइड कर दूंगी सबके एड्रेस, भेजूंगी मैं एक ही बार सभी को ईमेल, लेकिन उसके अंदर जो आप सभी के ईमेल एड्रेसेस होंगे वो सब मैं क्या कर दूंगी, हाइड कर दूंगी, ताकि ये सब एक दूसरे को नहीं देख पाएंगे कि मैंने किस किस को इनवाइट किया है, ठीक है। ईमेल में देखिए तो ड्राफ्ट फोल्डर होता है एक, जैसे सपोज़ करो आप ईमेल लिख रहे हो लेकिन आपने वो भी सेंड नहीं की, तो वो आपकी ड्राफ्ट फोल्डर में चली जाएगी। ईमेल अटैचमेंट के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब देखिए email address separate the user name from the ISP using this simple symbol. तो कौन सा यूज़ होता है, at the at the rate use होता है ना, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। अक्सर पेपर में पूछा जाता है कि एट द रेट किसने फाइंड किया था, ये सिंबल किसने बनाया था, तो ये भी आपका रे टॉमलिंसन ही आंसर रहेगा, ठीक है।
Recipients are invisible to all of other recipient of messages, तो ये कौन से केस में होगा? तो ये होगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी में। Email address separate the user name, ये हम कर चुके हैं क्वेश्चन। अब देखते हैं कुछ प्रोटोकॉल्स। अच्छा, ईमेल के अंदर एक आपको मैं और बताती हूँ, पेपर में आपसे पूछा जाता है इन्वेंटर ऑफ ईमेल, तो इन्वेंटर कौन है? आपके पास ऑप्शन में देखिए एक ऑप्शन दिया जाएगा शिवा अय्यादुरई, ठीक है, तो ये इंडियन है, एक तो ये है और एक है आपके रे टॉमलिंसन, ठीक है। जो रे टॉमलिंसन है इन्होंने एट द रेट फाउंड किया है ना, तो देखिए अगर आपके पास पेपर में दोनों ऑप्शन होंगे तो आप शिवा अय्यादुरई को लगाएंगे, ये हैं आपके इन्वेंटर ईमेल के, और अगर पेपर में शिवा अय्यादुरई नहीं है तो आपका आंसर रहेगा रे टॉमलिंसन, ठीक है, तो इसे याद रखना। देखिए अब प्रोटोकॉल्स देखते हैं। प्रोटोकॉल्स हैं आपके सेट ऑफ रूल्स जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया ये रूल्स हैं Internet को कैसे हम कैसे कम्युनिकेट करना है, कब करना है, कहाँ करना है, ठीक है। तो टी सी पी I P की फुल फॉर्म क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। I P की है Internet प्रोटोकॉल। एच टी टी पी की है hyper text transfer protocol. S M T P की बात करें तो ये है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, तो ये मेल के लिए यूज़ किया जाता है। पी ओ पी है post office protocol. I M A P है internet mail access protocol. U D P है यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल। पी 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 है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल और एफ टी पी है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये आपकी फुल फॉर्म्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की, तो ये है world wide web is a way of exchange information between computers on the internet. तो डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है? ये एक एक तरीका है इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करने का between the computers on the internet. W W is a collection of interlinked hyper text documents that are connected via internet. अक्सर पेपर में क्वेश्चन देखने को मिलेगा फादर ऑफ डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो कौन है इसके फादर? टिम बर्नर ली। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, या इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है एग्जाम में। एफ टी पी के बारे में हम बात कर चुके हैं, ये है file transfer protocol. It enables user to transfer move file from one computer to another. और वो फाइल के अंदर आप क्या-क्या देख सकते हैं? Text, document, images, audio, video, software, movie etcetera. अब देखिए Internet और डब्ल्यू डब्ल्यू के बीच में डिफरेंस क्या है। तो Internet जैसे कि मैंने आपको बताया, it is a global connection of networks जो क्या करता है, that connects the computer. Web क्या है? ये collection of information that can be accessed using the internet. तो वेब क्या है, ये इसके अंदर आपको इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन जिसको हम एक्सेस कर सकते हैं किसके माध्यम से। अगर Internet होगा तभी आप इंफॉर्मेशन देख सकते हो ना, तो ये है आपका web. Internet is infrastructure while web is services on top of that infrastructure.
अब Internet टर्मिनोलॉजीज देखते हैं। वेब पेज के बाद बारे के बारे में बात करें तो ये क्या है? It is a document available on the world wide web. तो ये एक तरह का डॉक्यूमेंट है जो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू पे अवेलेबल रहेगा। वेब पेजेस आर क्रिएटेड. अच्छा, वेब पेजेस को क्रिएट कैसे किया जाता है? तो हम स्पेशल लैंग्वेज यूज़ करते हैं, वो है आपकी एच टी एम एल, जिसकी फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये भी अक्सर पेपर में फुल फॉर्म पूछी गई है। एवरी वेब पेजेस, हर एक वेब पेज का यूनिक एड्रेस होता है जिसे हम कहते हैं यू आर एल, जो है आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब देखिए वेबसाइट क्या होता है बेटा, तो ये है आपकी collection of interlinked web pages. जैसे कि एक वेब पेज है, दूसरा है, तीसरा है, तो वेबसाइट क्या होती है, इन सभी वेब पेजेस को क्या करती है, इंटरलिंक करती है और वो बन जाती है आपकी वेबसाइट। जैसे सपोज़ करो आप जब कॉलेज में थे तो आपके कॉलेज की एक वेबसाइट होगी जहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी जाती है। फिर अगर हम बात करें आपकी, जब आप कोई एग्ज़ाम फिल करते हो तो आप जब फिल करने जाते हो तो वेबसाइट पे जाते हो ना, और देखिए जैसे हर एक मिनिस्ट्री की अपनी अपनी वेबसाइट है, तो बेसिकली वेबसाइट के अंदर क्या देखने को मिलता है आपको, बहुत सारे वेब पेजेस इंटरलिंक्ड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपकी ब्राउज़र की। The first page you see open website is called as home page. तो जब भी हम वेबसाइट ओपन करते हैं तो जो पहला पेज खुल के आता है वो होता है आपका होम पेज। एंड ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्राउज़र की बात करें तो ब्राउज़र क्या है, ये सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो अलाउ करता है यूज़र को to locate, view and explore information on the W W W. First internet browser कौन सा था आपका, World Wide Web, जिसको इन्वेंट किया गया था टिम बर्नर्स ली के द्वारा इन 1990। बात करें ग्राफिकल वेब ब्राउज़र की, पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र कौन सा था, तो वो था मोज़ेक, जिसको कब किया गया था, इन्वेंट 1993 में। तो ये सब आपके क्या हैं, वेब ब्राउज़र। सफारी एप्पल का है, फायरफॉक्स मोजिला, क्रोम गूगल का, एज माइक्रोसॉफ्ट का, ओपेरा ओपेरा सॉफ्टवेयर का। क्लाइंट एंड सर्वर क्या है, द वेब सर्वर्स, जो आपके सर्वर्स होते हैं ये स्टोर करते हैं और ट्रांसफ़र करते हैं वेब पेजेस को और इंफॉर्मेशंस को ऑन द नेटवर्क, जब किसके द्वारा रिक्वेस्ट की जाती है, यूज़र के द्वारा, ठीक है। आईएसपी की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म है Internet सर्विस प्रोवाइडर। तो बेसिकली ये क्या होती हैं, कंपनीज होती हैं जो प्रोवाइड करती हैं कस्टमर्स को Internet एक्सेस, जैसे बीएसएनएल, वोडाफोन, एयरटेल, आइडिया, जियो। तो ये सब कंपनीज क्या प्रोवाइड करती हैं, Internet. अब देखिए आई पी वी फोर और आई पी वी सिक्स के बारे में हमें पेपर में क्या पूछा जाता है, तो पहले देखिए इसकी फुल फॉर्म क्या है।
Internet protocol version four और I P V six क्या होगा, Internet प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स। ठीक है, तो इसमें बेसिकली आपसे ये पूछा जाता है कि जो एड्रेस है ये कितने बिट का होता है, तो I P V four में होता है थर्टी टू बिट का। ठीक है, और बात करें I P V six की तो वो कितने बिट का होता है, तो वे होता है आपका वन ट्वेंटी एट बिट्स का। तो आपके एग्ज़ाम में बस यही पूछा जाता है कि I P V four का एड्रेस कितने बिट्स का रहता है और, और I P V six का एड्रेस कितने बिट्स का रहता है। तो इसमें आपको ये चीज़ याद रखनी है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.